पूतरखन से हमें कॉल आया है सतेंद्र जी का जी सतेंद्र जी किस तरह की परिशानी है आपके साथ सवाल आप कर सकते हैं जी आप हमें सुन पा रहें जी सवाल करें आपके आवाज जो है वह बहुत जादा सपर्श नहीं है किस तरह की समस्या है जी आपके परिशानी परिशानी बहुत जाएगी अपनीश चैपका जैसे आने के लिए उम्र कितनी हैं आपकी कि धुक से आपके साथ। यह उमर 50 त्रइपंग साभर अलोग स्विव canis aorta कि तुन दृत अरू आ resin होती है तुन गोर जा आजन पर इकिंए dimension को कभी मुझे भी आजाती हैं तकलीब से आती है? फद्र ही जह जो है, मैं जुकिशनी दोरिमा आती है दूझ से लोज रहस की ठीक है ठीक है, अदेखें, बहुत बड़ी समस्या नहीं है, और युनानी में हर समस्या का निदान है दिखिए, मेथि तो आप समझेते, मेथि का दाना जीज़े 500 gram मेथि इसको पडर बना लीज़े, बहुत बारिक नहीं पारर बना लिज़्े 500 gram का और एक आता है नमक जैतून ये रसायन होता है जैतून का जैतून एक फल है जो खाड़ी के मुलकों पैदा होता है जिसका सेवन जिसका तेल निकाला जाता है उसका सिर्का भी होता है इसका नमक भी होता है नमक जैतून के नाम से या रसायन जैतून या ऐस्टेक जैतून ये डिर्ट सो Graram लेकर इसमें मिला लीजे ये नमकीन नहीं होता इसे हैं आधे नमा करें न cheese सु söz पर आधा चिमए भी appropriate दोप्रा ले में सवाल करें आप अपना मीने जी सवाल करें कब से हैं परिशानी क्या है आपके साथ मतलब थाराइड की वज़े से क्या समस्या आती हैं आपको परिशानी है मतलब थाराइड करता है अपना दरत करता है थारीड जी हकीम साथ देखिए थायराइड ठीक करने तो हो सकता है किसी और इलाज की ज़रूत ना पड़े थायराइड का एक काम्याब नस्खा जो मेरे जीवन और अनुभाव से होकर गुजरा और जिसके करोडों ल आप उठाया आपको पेश कर देता हूं लिख लीजे काँ भी पैन है तो लिखने का फाइदा है अब दिमाग में रखेंगे तो निकल जाए को गलती करेंगे तो मैं जिम्हदार नहीं आ तीन सो ग्राम धनिया सो ग्राम आवला सो ग्राम मेति और सो ग्राम गॉन मॉरिंगा सफेद सो ग्राम गॉन मॉरिंगा सफेद तीन सो ग्राम धनिया सो ग्राम आवला सो ग्राम मेति सो ग्राम गॉन मॉरिंगा सफेद पाउडर बनाएं एक चमश सुबा एक चमश साम खाएं थायराट की गोली भी न छोड़े हर महीने आपकी गोली कम करते जाएंगे डॉक्ट जाट गोले छूट जाएगी थोड़े दिन में ये भी खतम हो सकता है और आप स्वास्ते जिन्दगी गुजार सकते हैं विक्रम जी ने हमें कॉल किया है उत्तर प्रदेश से विक्रम जी प्रश्न पूछें या अग्या मुझे बहुत नहीं लगती है और पेट गुम रहता है जी एज बताईए विक्रम साब अगर साथर साल एज है सर में ठीके विक्रम साब एक घरे लिए उसका बड़ा अच्छा है और आप जानते भी होंगे देखिए मैथी लीजे पांच सो ग्राम मैथी खरीद लें और इसको पाउडर बना लें घर में एक रसायन आता है जैतुन का रसायन कि arguing नमख जैतुन आसान भाशा में कहते हैं नमख जैतुन और एंगलिश में कहते हैं थेंचान जैतून का एस्टेक है ये सो ग्राम में ले लिए ए इसमें मिलाकर एक चमच शुबा एक चमच कहाया करें आपकी ये दोनों समश्याएं ठीक होना मुझमकित है. एक और caller हमारे साथ जुड़े हैं, इन दौर से हमें कॉल किया है जुनेत सहाबने. जुनेत जी सवाल पूछें. में चर में बर्द होता है और चक्करते आते हैं. सर में दर्द होता है, चक्कर आते हैं, उम्र कितनी है आपकी? मेरे अनुभाव के अनुसार आपको सर्वाइकल है सर में दद होना और चक्कर भी आने का मतलब है कि हमारी यहां गर्दन में डिस में रग दबती है कभी दिमाग में जाने वाली तो कभी सर में चक्कर आता और कभी दर्द होता बड़ा खतरनाक है चक्कर तो देखी बगेर दवा के भी आप ठीक हो सकते हैं इसका मुझे काफी तजर्बा है एक जमाने में भी सर्वाइकल का मरीज रहा हूँ और जिसको होता है पर होता है दोक्टर कहता है के आखका टेस्स करा हो आखके कमजोर होगे जी पिर वो ठीक निकलता है तो फिर एक दोक्टर कहता है दिमाग का टेस्स करा हो लेकि sucar लाएकल बहुत ज़्यादा चल रहा है और आद्मी परिशान हो जाता है कितने टेस्ट करा है एक मैं आपको बताता हूँ अक्सरसाइज जो मैंने किय और मुझे फाइदा हुआ और मैंने लाखों करोने लोगों को बताया उन सब को फाइदा होता है जो मेरी बात घोर से सुनत है और कान ऐसे ये दो-तीन मिनट रोज करना है आपको और दो-तीन मिनट ऐसे पूरी तरह मोड़ें पूरी जितने दगी मैं यहां तक ली आता हूं यहीं देखें दो-तीन मिनट यह रोजाना करें आप को बहुत अश्चरिय भी हो सकता है कि दस दिन में ऐसा लगेगा कि आपक दवा भी खाएं जब आपको दंद हो तो दद की दवा खाएं लेकिन यह दस दिन जरूर करें दस दिन में आपका विश्वास बहुत मद्बूत हो जाएगा और वज़र नहीं उठाएं आप देखेंगे कि दस दिन में आपको फाइदा तो हुआ लेकि आप करते रहें यह आपको बार-बार होगा नहीं तो अगर आप करते रहेंगे तो फिर दुबारा नहीं होगा यह अपने लिए थोड़ा सा वक्त निकालिये और आप देखेंगे कि आप सेहत में जिन्देगी गुजार सकते हैं क्रिश चावला जी ने हमें कॉल किया है राजधानी दिल्ली से क्रिश जी आपके साथ किस प्रकार की समस्या है जी और कुछ बताना चाहते हैं कितनी उमर है आपकी एज आपकी पतनी क्यों है ना दस साल दस साल आं जी दस साल के मरीज को थायराइट है ठीक है कोई बात देखिए अभी से इलाज बड़ा असान हो जाएगा देखिए अलसी शॉरी देखिए धनिया दाना धनिया का दाना तीन सो ग्राम सो ग्राम आवला सो ग्राम मेथी और सो ग्राम गौन मौरिंगा साफेद यह आप पाउडर बना ले और आधा चम्मश सुबह आधा चम्मश शाम गरम पानी से खिलाएं और थायराइट की दवा जो चल लएए अभी छोड़े नहीं और अपनी परानी रिपोर्ट अपने पा आप देखेंगे के थायराइट पर कमी आने लगी और दीरे दीरे डॉक्टर आपकी इस बच्चे की प्रोटेंसी कम करेगा दवाओं की और दीरे दीरे छूट जाएंगी आप यह इलाज कर सकते हैं आजदानी दिली से हमें कॉल किया है परवीन जी ने उनसे बातचीत करते हैं जी बताएं किस तरह की परिशानी है आपके साथ मेरे समर में बुड़नों में और पैरों में लीचे तभी में घर्द रहता जी और ब्लेड प्रेशर पीजी की सहक है हम जी उमर कितनी है आपकी मेरी उमर एज़ी 55 पचपन साथ हां देखिए दो चीजे बताता हूं आप को एक एक करके कर सकते हैं अलग-अलग बिलाज कर सकते हैं या एक साथ भी कर सकते हैं ब्रेश पेशर वालों को अपना खूब खया लगना चाहिए और आपके घर में जिसके भी कमर में दर्द हो और टांगों में या घुटनों में और पैरों में हो तो उसके घर में टॉयलेट यानि कुर्सी वाला बातरूम जरूर होना चाहिए तो ऐसे मरीज जल्दी ठीक हो जाते हैं और जिनके नहीं होता उनको टाइम बहुत लगता है तो देखिए गौंद सिया एक गौंद आता है जो इंतहाई कड़वा बसूरत होता है काला गौंद होता है ये काला ग असली जरूरी नकली भी मिल जाता है बहुत कड़वा होता है लेकिन फाइदे में बहुत मीठा है ये फाइदा पहुंचाता है तो आदमी कड़वा हट बोल जाता है इसकी इसका पौडर बना लीजे और एक या दो चुटकी सुबा एक या दो चुटकी शाम खाने के बाद बगए चर्बी के दूस से ले और पानी से भी ले सकते हैं जूस से भी ले सकते हैं जिनको डायबटीज ले यह यह आपके दर्द का घरे लिए उसका है और ब्लेट पेशर के लिए जो दवा खाते हैं और लगातार रोजाना तीन चम्मस जैतून का सिर का पानी मिलाकर एक वक्त रात में पिया करें जुरूट पढ़े तो दो टाइम भी पी सकते हैं इससे आपका ब्लेट पेशर भी ठीक होना मुम्किन लेकिन 6-7 महीने आपको प जैतून का सिर्का शायद इन्होंने मंगवाया था आप यही कह रही है जी परिशानी क्या है आपके साथ किस तरह की बीमारी है जी कपसे खा रही है है हफते बर से दवाई खा रही है फाइदा है थोड़ा जी और कोई सवाल तो नहीं है आपका बुमार का था बहुत से बहुत अच्छा लग रहा आपसे बात करके खुल के बात कर रही है और ये तो पंजाबी जानती है मुझे समझा रही है मैं पंजाबी जादा नहीं जानता है और देखिए आठ दिन हुए हैं फाइदा शुरू हो गया और ये भगवान का बहुत बड़ा इनाम है कि आठ दिन में अगर मरीज कहने लगे कि मुझे थोड़ा फाइदा शुरू हो गया तो आप खुश हो जाएए देखिए ब्रैन का अटेक दुबारा नहीं होता जो लोग जैतून का सि दुबारा नहीं होता जिसको भी होता बार बार होता है लेकिन जो लोग ये लेते हैं उनके ऐसा इतिहा से के दुबारा नहीं होता लेकिन अगर दवा भी ली जाए तो बार बार होता है लेकिन इसका ऐसा हमारा अनुभा हो है कि जैतून का सिर्का जो लोग लगातार लेते उनको दुबारा नहीं होता, दूसरा, ब्लड प्रेशर से निजात मिलना मुंकि रहे, टाइम लगेगा, बहुत चल्दी मत करना आप, पांस साथ महीने भी लग सकते हैं, दस महीने भी लग सकते हैं, लेकिन वो गोली आपकी छुटके रहेगी, और गोली खाते रहें आप नहीं है, फाइदा शुरू हो गया, एक दिन पूरा फाइदा मुमकिन है, भगवान पर भरोसा करिए, मुझे मत करिए, दवा पर मत करिए, भगवान भरोसा करिए, आपको फाइदा होना मुमकिन है.